दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि वर्ष 2020 में श्रावण मास कब से शुरू है, कब समाप्त होगी। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो हिंदू धर्म में श्रावण मास का विशेष महत्व है। यह महीना बहुत ही पवित्र माना जाता है क्योंकि यह सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है। ऐसा माना जाता है कि देवी पार्वती ने शिव जी को पति के रूप में पाने के लिए सावन के महीने में कठिन जप तप किए थे और महादेव को प्रसन्न कर उन्हें अपने पति के रूप में पाया था। श्रावण मास में शिव पूजा बहुत ही फलदायी होती है। माना जाता है कि श्रावण मास में की गई भगवान शिव की पूजा व्यक्ति जिस भी कामना से करता है वो अवश्य और जल्द ही पूरी होती है। श्रावण मास के सोमवार व्रत का विशेष महत्व है। सावन के महीने में सोमवार व्रत रखने से और भगवान शिव की पूजा करने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। जीवन में सुख, शांति और समृद्धि का वास होता है। सावन के महीने में और भी बहुत सारे ऐसे व्रत होते हैं जो कि किए जाते हैं, जैसे सावन सोमवार व्रत, सोलह सोमवार व्रत, प्रदोष व्रत, मंगला गौरी व्रत, सावन शिवरात्रि और सावन के महीने में ही कांवड़ यात्रा प्रारंभ की जाती है। सावन के सोमवार का व्रत रखने से कुमारी कन्याओं को मनचाहे वर की प्राप्ति होती है। यदि विवाहित महिलाएं सावन सोमवार का व्रत रखती है तो उन्हें भोलेनाथ सौभाग्य का वरदान देते हैं। सावन के सोमवार का व्रत कोई भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक रखता है तो भोलेनाथ उसकी सारी मनोकामना पूरी करते हैं। तो चलिए जानते हैं वर्ष 2020 में सावन का महीना राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और बिहार में श्रावण मास का आरंभ 6 जुलाई 2020 दिन सोमवार से शुरू होगी और सावन मास का समापन 3 अगस्त 2020 दिन सोमवार को ही समाप्त होगी। सोमवार से शुरू होकर सोमवार को ही समाप्त होगी। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।